नमस्कार दोस्तों, तनु वेज किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Mini Idli. दोस्तों, इडली तो सभी बनाना जानते हैं, लेकिन एक ख़ास तरीके से मैं इडली की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, जब इडली बनाना हो इतना आसान तो क्यों दाल चावल भिगाने का झंझट, पीसने का झंझट किया जाए। जब भी इडली खाने का मन है झटपट बना लीजिए। हाँ, और अगर आपके पास इडली स्टैंड नहीं है तो इसका टेंशन नहीं लीजिए, मैं एक और नए तरीके से इडली बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले इडली बनाने के लिए एक बड़े बर्तन में एक कप सूजी ली है। सूजी कुछ मोटी होनी चाहिए। दो कप फेंटा हुआ दही या फिर दो cup butter milk. Butter milk या मट्ठा कुछ खट्टा होना चाहिए, तभी इडली स्वादिष्ट बनती है। चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बटर मिल्क और सूजी जब अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब इसमें आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, मीठा सोडा या खाने का सोडा जो मार्केट में आसानी से मिल जाता है, मिक्स कर दिया है। एक चम्मच से अच्छे से हिलाकर सभी को मिक्स कर लेंगे। बैटर को 10 मिनट ढक कर रख देंगे। 10 मिनट बाद चेक करेंगे, सूजी कुछ फूल गई है, बैटर ठीक हो गया है। अब इस मिक्सचर से इडली बनाएंगे। इडली बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है अप्पे का सांचा, अप्पे पैन जो मार्केट में आसानी से मिल जाती है और बहुत ही सस्ती मिलती है। अप्पे पैन में 10 से 12 इडली एक बार में बन जाएंगी, जो 2 से 3 लोगों के लिए पर्याप्त नाश्ता हो जाता है। अप्पे के सांचे में एक एक ड्रॉप तेल डालकर इस तरह से हाथ से चिकनाई लगा देंगे। अब इसमें बैटर डालेंगे। एक से डेढ़ चम्मच बैटर हर सांचे में डाल देना है। दोस्तों, रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, रेसिपी को पूरा देखिएगा। इस तरह से सभी सांचे में बैटर डाल दिया है। अब Mini Idli को स्टीम करेंगे। इडली को स्टीम करने के लिए एक बड़ी कढ़ाई में कुछ पानी उबलने के लिए रख दिया है। ये मैंने दो ग्लास पानी लिया है। पानी ज़्यादा ऊपर तक नहीं आना चाहिए, बस आधा खाली रहना चाहिए। पानी में उबाल आ जाने पर जो सांचा तैयार किया है उसको इस पर रख देंगे। देखिए इस तरह से ये सांचा इस कढ़ाई पर बिल्कुल फिट आ रहा है। आप ऐसा ही कोई बर्तन लीजिए जिस पर ये पैन फिट आ जाए। अब इसे एक ढक्कन से ढक देना है। छः से आठ मिनट हाई टू मीडियम करके स्टीम करना है। बीच में चेक कर लेंगे। इडली का कलर चेंज हो गया है, इडली पक गई है। किसी नुकीली चीज़ से इस तरह से प्रिक करके देखेंगे, अगर बैटर उस पर आ रहा है तो इडली अभी कच्ची है और अगर साफ निकलता है तो इडली बनकर तैयार है। फ्लेम ऑफ करके इडली को ठंडा करेंगे। ठंडा होने पर ही सांचे से निकालेंगे। Mini Idli को डीमोल्ड करने के लिए एक किसी नुकीली चीज़ से इस तरह से उठा लेंगे, बड़ी आसानी से निकल जाती है। अब इस इडली को या तो फ्राई करिए या फिर सांभर के साथ खाइए। दोस्तों, इडली तो बनकर हो गई है तैयार। अब इसको खाने के लिए सांभर भी बना लिया जाए। सांभर यहाँ मैं बिना दाल का सांभर बनाऊंगी। आइए सांभर की रेसिपी देखते हैं। एक कढ़ाई गरम करके दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल गरम होने पर एक चम्मच मस्टर्ड सीड या राई दाना डाल देना है। राई जब स्प्लटर हो जाएगी, चटकने लगेगी, तब इसमें दो सूखी हुई लाल मिर्ची इस तरह से तोड़कर डाल देना है। दो कटी हुई हरी मिर्ची भी डाल दी है। तीन चार लहसुन की कलियाँ बारीक काट कर मिला दी है।
एक इंच
अदरक का टुकड़ा क्रश करके भी ऐड कर दिया है। मीडियम टू लो फ्लेम करते हुए इन सभी को फ्राई कर लेना है। अदरक और लहसुन जब गोल्डन हो जाए तब इसमें एक चौथाई चम्मच हींग ऐड कर देंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक काट कर रखे हुए हैं, उनको भी इसमें मिला देना है और लगातार चम्मच से चलाते हुए प्याज को गुलाबी होने तक फ्राई कर लेना है। जब प्याज अच्छे से गोल्डन हो जाएगी, अच्छी खुशबू आने लगेगी, तब इसमें चार बड़े लाल टमाटर बारीक काट कर मिला देने हैं या फिर आप टमाटर का पेस्ट भी मिला सकते हैं। अब कुछ मसाले भी ऐड कर देते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक नमक स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से सांवर का रंग अच्छा आएगा। मसालों को भी धीमी आंच पर मिक्स करके एक मिनट फ्राई कर लेते हैं। दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद टमाटर कुछ सॉफ्ट हो जाएगा। चम्मच से मैश कर लेंगे। आधा कप पानी डालकर एक ढक्कन से ढककर धीमी आंच पर पकने रखेंगे। दोस्तों, रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करिएगा। कमेंट्स करके बताइएगा ज़रूर कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो अपने फैमिली मेंबर्स एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा। पाँच मिनट पकाने के बाद इस तरह से और मैश कर लेना है। अब इसमें दो कप पानी डाल देना है, क्योंकि यहाँ हम बिना दाल का सांवर बना रहे हैं, इसलिए इस मिक्सचर को थिक करने के लिए एक चम्मच बेसन को आधा कप पानी के साथ मिक्स करके एक पेस्ट बना लेना है। एक लम्प फ्री पेस्ट बनाकर कुछ पानी और ऐड करेंगे और इस मिक्सचर को कढ़ाई में डाल देना है और लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर पका लेंगे। दोस्तों, बेसन डालने के बाद लगातार चलाते हुए बॉईल आने तक पकाना है। सांवर में उबाल आ गया है, सांवर कुछ थिक हो गया है। अब इसमें कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया डाल देंगे।
यहाँ
हाँ, मेरे पास करी पत्ता ताज़ा नहीं था, मेरे पास सूखा हुआ करी पत्ता है, तो मैंने आठ से दस ड्राई करी पत्ता इसमें डाल दिए हैं। सांवर में करी पत्ता का फ्लेवर अच्छा आता है। एक चम्मच इमली का पेस्ट मिला दिया है। अगर आप सांवर को कुछ मीठा खाना पसंद करते हैं तो आधा चम्मच चीनी या एक छोटा टुकड़ा गुड़ का भी ऐड कर सकते हैं। सांवर में उबाल आ गया है।
काफ़ी थिक भी हो गया है। उबाल आने के बाद पाँच मिनट और पका लेंगे। इस तरह का सांभर बनकर तैयार हो गया है। सर्विंग बोल में डालेंगे और गर्मा गर्म इडली के साथ सर्व करेंगे। है ना कितना आसान इडली सांभर, झटपट जब भी भूख लगे तो बना लीजिए। Instant Mini Idli और बिना दाल का सांभर, जो हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है।
तो
दोस्तों बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलिए। एक और नई रेसिपी कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखते रहिए Tanu veg kitchen. Thanks for watching.